देखो जो नॉन मेडिकल के स्टूडेंट्स हैं क्योंकि कुछ कोर्सिस हैं जिनकी ज्यादा रिक्वार्मेंट है बच्चों के उस हिसाब के प्रोफाइल के अगर आप आलो वर्ड देखें साइबर सेक्योर्टी वालों के आटिफिशल इंटेलिजेंस वालों की काफी है हाड मेंस कि वो सारा चक कर रहे हैं बच्चे को हर डेक्यूमेंट उसका सब ठीक होना चाहिए लेकिन लेनियंसी कहां है कि आप आप कुछ यूनिवर्स्टियां कहते हैं कि जो आप फीस पे कर रहे हैं उसके भी हमें प्रूफ तो थ्री मंस ओल्ड है तो वो बच्चा कहत सोला लाक रुपिया लिविंग एक्सपेंसरी पंदरा लाक रुपिया चोवीश ट्वेश ट्वेंटी फॉर थाजन फाइफ फॉरंडर फिफ्टी कितना है तो यह तो यह जो है हमारे पास ओल्ड है एंड टू थाजन डॉलर एयर फियर तो इनको मिलाएं तो अगर आज की क पास पुराना है लेकिन फीज वो फ्रेश डाल सकते हैं लेकिन युनिवस्टियां एक्सेप्ट नहीं करती हैं काफी सारी युनिवस्टियां कहती हैं वो आप पुराना दिखाओ तो यहां कुछ लेनियंसी यह आ जाती कि बच्चा वन एयर की फीज अपनी दिखा दे जो के अकाउंट में हैं और लिविंग एक्सपेंस पुराने हैं क्योंकि युनिवस्टिय में फीज चली गई कन्फरमेशन आफ एंडूल्मेंट युनिवस्टिय से आने लेकिन फीज पे करने से पहले जीटी अप्रूफ कराना है तो आपके लिविंग एक्सपेंसे या एजुकेशन लोन जो भी है वो 15-16 लाग पुराना हो फीज आप नहीं डाल सकते हैं लेकिन इंकम से कोई कंप्र तो 57 लाग का आप वो एड कर सकते हो तो आपकी इंकम अच्छी हो जाती है 50 लाग के अराउंड अगर इंकम हो जाती है और बेटर हो जाता है तो लेकिन परसंटेज आपकी 60 परसंट में फोर सब्जेक्ट में जीटी में आपका अकेडमिक भी आएगा आपके फिनेंशल भी आएंगे आपका IELTS स्कोर भी आएगा उन सब को मिला कि आपकी एक जैन्यून एंट्री होती है जैन्यून टेंप्रेरी एंट्री जीटी जिसको बोला जाता है अब आपके 60 परसंट नॉन मेडिकल के स्टूडेंट के जो है होना चाहिए बेस्ट फोर में IELTS 6.5 नॉट ले दिये कि वन एयर का आपका जो है फीस वो चाहिए आपकी अभी जमा हुई हो डसेंट मैटर लेकिन लेविंग एक्सपेंसिस आपके ओल्ड होने चाहिए या एजुकेशन लोन के तुरू आप कर सकते हो तो यह मिला के कंप्लीट जीटी प्रोसेस हो गया है वो हम आपका क्ल प्रियर हो जाता है फिर आपको युनिवरस्टी फीस पे करने के लिए बोलती है फीस पे करने के बाद आपके पास CEO आती है Confirmation of Enrollment उसके बाद आप अपनी फाइल लॉच कर सकते हैं फाइल लॉच करने के बाद आज कल वीजा रिजल्ट जल्दी ही आ रहा है और यह अभी वो कहां से आया और आज कल तो वन एयर कर भी अगर आपने पुराने फॉंड्स दिखाए हैं एक साल पहले कभी सोर्स मांग रही हैं कुछ युनिवरस्टियां तो वो डिले बहुत चल रहा है उस कारण जीटी में या स्टूडिन्ट जो पीरिंट्स हैं उनकी इंकम क हम हैं या कई सारी युनिवरस्टियां बुटीक की इंकम नहीं अक्सेप्ट कर रहे हैं या एग्रिकल्चर इंकम नहीं अक्सेप्ट कर रहे हैं तो हर युनिवरस्टी का अपना है अगर मान लीजिए अग्रिकल्चर अब ऐसे कंसल्टेंट हमें बता होना चाहिए कौन सी उनिवस्टी क्या accept का रही है agriculture income के लिए आपकी ITR accept नहीं हो रही तो आप तिसेलदार से income certificate भी ले के रखो क्योंकि ITR में तो आप जितने margin income declare कर दो लेकिन उसका proof है की नहीं है वो बहुत जरूरी हो जाता है, पहले तो वो कहते थे आपके पास ITR होनी चाहिए लेकिन अब ITR आई तो उनको लगा ITR तो हर कोई आठ लाग दस लाग भी है क्योंकि अगरिकल्चर इंकम में तो टेक्स नहीं है अब वो कहते हैं तेसील दार से इंकम प्रूफ लेके दो कि वाकई में आपकी इतने इंकम है फिर उसकी ITR आप मंग लेते हैं तो यूनिवर्स्टी टू यूनिवर्स्टी जीटी डिपिंड करती है तो ऐसे कंसल्टेंट हमें पता होना चाहिए कि कौन सी यूनिवर्स्टी में जीटी निकल सकती है किस में जीटी जादा टाफ है अब कई बार क्या होता कि जीटी जादा टाफ होने से व झाल झाल